आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। साथियों, एक और औषधीय प्लांट की चर्चा करेंगे। वाइट कलर के सुंदर फूल आप देख पा रहे होंगे मित्रों। इसको हम Scoparia dulcis कहते हैं। plantaginaceae कुल का ये प्लांट है। कुछ लोग इसको हिंदी में घोडा_तुलसी भी कहते हैं और पाताल मिश्री भी कहते हैं। साथियों, मीठी इसकी जो फ्लावर देख रहे हैं, फ्लावर इसका मीठा होता है और इसको पाताल मिश्री भी कहते हैं। मिश्री जैसी मिठास इसके फूल के अंदर होती है। कई प्रकार की बीमारियों के संबंध में इसको हम उपयोग में लाते हैं। साथियों, अगर स्नेक बाइट या स्कॉर्पियन बाइट, मैं कहूँ किसी सांप ने काट लिया है या बिच्छू ने काट लिया है, तो इसकी जो जड़ आप देख रहे हैं, इसकी जड़ को सुखाकर आप रख लीजिए और इसका पेस्ट बनाकर आवश्यकता अनुसार जहाँ भी हानिकारक किसी जीव ने काटा है, किसी इंसेक्ट ने काटा है, रेडनेस हो गई है, इचिंग हो गई है, पेन हो रहा है, जलन हो रही है, तो आप इसको पेस्ट बनाकर लगा दीजिए। आप देखेंगे कि एक से दो घंटे के अंदर सभी प्रकार का पेन को दूर करता है, एंटीडोट का एक कार्य करता है, जहर का नाश करते हुए उसको न्यूट्रलाइज कर देता है। बहुत अच्छा ये नेचुरल एंटीडोट है। बिच्छू काटा हो चाहे सांप ने काटा हो, इस प्रकार के दंश से जो विष निकलता है उसको ये न्यूट्रलाइज करके पीड़ा का शमन करता है। साथियों, इसके पत्र का पेस्ट बनाकर आप अप्लाई करेंगे तो आर्थराइटिस का जो पेन है वो भी ठीक हो जाता है। और इसकी जड़ का आप सुखाकर फाइन पाउडर बना लीजिए और उसका काढ़ा बनाकर अगर आप पीते हैं तो सभी प्रकार के मेंस्ट्रुअल इरेगुलेशन को ठीक करता है। जो मीनोपॉज के समय भी समस्याएं होती हैं उनसे भी निजात दिलाता है और मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय जो पीड़ा होती है, जो खिंचाव होता है, जो पेन होता है, उसका भी शमन करता है। तो मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स को ठीक करने के लिए हॉर्मोन्स के रेगुलेट करते हुए उस समस्या का आसानी से निराकरण करता है, समस्या को दूर करता है। और अगर दांतों में दर्द है या ओरल हाइजीनिसिटी को आप बढ़ाना चाहते हैं तो ये जो आप इसका सॉफ्ट stem देख रहे हैं, इसको आप थोड़ा सा क्रश करके दांतों के नीचे रख लीजिए। जाड़ का भी दर्द होता है वो भी ठीक हो जाता है, Toothache की समस्या दूर हो जाती है। इसका जो एपिकल पोर्शन, ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, इसको आप सुखाकर फाइन पाउडर बनाकर मंजन भी कर सकते हैं। गम ब्लीडिंग की समस्या दूर हो जाती है, पायरिया की समस्या भी ठीक हो जाती है। काफ़ी अच्छे इसके औषधीय उपयोग हैं। साथियों, इसी का जब आप पंचांग का लेकर काढ़ा बनाकर पीते हैं तो डायबिटीज़ की समस्या भी ठीक हो जाती है। नेचुरली हेपेटोप्रोटेक्टिव एक्टिविटीज़ की होती है, शरीर के टॉक्सिन्स को निकालते हुए, लीवर को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हुए डायबिटीज़ को रेगुलेट करने का कार्य करता है। डायरिया या dysentery की भी अगर समस्या है तो इसी एपिकल पोर्शन का काढ़ा बनाकर शहद मिलाकर देना चाहिए, आसानी से वो समस्याएं दूर हो जाती हैं। मित्रों, पशुओं की जो समस्याएं होती हैं, दुग्ध वर्धन के लिए भी पशु चारे के रूप में इसका इस्तेमाल करते हैं। घोड़े को ये विशेष प्रिय होता है, शक्तिशाली होता है, ताकत को बढ़ाने वाला होता है। और इसका जो फूल होता है इसमें मिश्री जैसी मिठास होती है, मीठा होता है इसका फूल, तो इसको हम पाताल मिश्री भी कहते हैं। कई प्रकार के कई प्रकार के जो और डिसऑर्डर्स होते हैं, ओरल हाइजीन को बढ़ाते हुए ओरल हाइजीन को बढ़ाने का कार्य करता है, हार्मोन को रेगुलेट करने का कार्य करता है, Toothache की समस्या को ठीक करता है, शरीर की वीकनेस को दूर करता है, डायबिटीज़ को रेगुलेट रखता है, लीवर का प्रोटेक्शन करता है। काफ़ी औषधीय इसके गुण हैं। डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स की अगर बात करें तो पेट में अगर कॉन्स्टिपेशन की समस्या है तो उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। इंडाइजेशन की समस्या है, अपचन की समस्या है, उसको ठीक करता है और पुराने कॉन्स्टिपेशन को हमें आसानी से दूर करते हुए laxative का ये कार्य करता है। नेचुरल laxative है। और अगर चेहरे पे pimples हो गए हैं तो इन्हीं एपिकल पोर्शन जो आप देख रहे हैं इसका आप पेस्ट बनाकर चेहरे पे लगाइए, pimples को भी आसानी से ठीक कर देता है। मित्रों, कभी-कभी हमारे कान में दर्द हो जाता है, कारण का हमें पता नहीं होता है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप ये जो पोर्शन देख रहे हैं, इसके पत्र देख रहे हैं, इसके पत्र का आप जूस बना लीजिए और जूस को छान कर कान में दो दो ड्रॉप डालिए, कान का दर्द बहुत आसानी से चुटकियों में दूर हो जाता है। और मित्रों, कई बार पित्त के लंबे समय से बढ़ने के कारण और शरीर शरीर के विजातीय तत्व के ना निकलने के कारण शरीर में किडनी डिसऑर्डर्स भी हो जाते हैं। किडनी डिसऑर्डर्स को ठीक करते हुए पेशाब में आने वाले खून को ठीक करने का भी ये कार्य करता है। यूरिनोजेनाइटल डिसऑर्डर्स को ठीक करता है। कहीं शरीर में यूरिनोजेनाइटल ऑर्गन्स में अगर सूजन है या इन्फेक्शन हो गया है, माइक्रोबियल इन्फेक्शन हो गया है, तो उसको भी ठीक करने का ये कार्य करता है। तो मैं कहूँ डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को ठीक करने का कार्य करता है, हार्मोन के रेगुलेट करने का कार्य करता है, नेचुरल एंटीडोट का कार्य करता है और मुख की कांति को बनाए रखने में भी विशेष सहायक है, स्किन का प्रोटेक्शन देने में भी सहायक होता है। वास्ट एप्लीकेशन इस प्लांट के हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। कल सुबह फिर साढ़े छः बजे मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। जानकारी को ज़रूर साझा कीजिए ताकि अधिक से अधिक व्यक्ति इस जानकारी से लाभान्वित हो सकें। अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए आप ये जो जानकारी है और अधिक लोगों तक पहुंचाइए। इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ कल सुबह फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।